संसद के मानसून सत्र में अब 10 दिन और बचे हैं, लेकिन हंगामे के चलते इस सत्र में कार्रवाई सुचारू रूप से चल पाएगी या नहीं, ये कहना मुश्किल दिख रहा है। दो दिन के अवकाश के बाद आज जब सदन शुरू हुआ तो महंगाई के मुद्दे पर हंगामा बरपा और कार्रवाई को स्थगित कर दिया गया। हालांकि इस दौरान कांग्रेस के निलंबित सांसदों की वापसी हुई है। बाद में लोकसभा में महंगाई पर चर्चा भी हुई। देखते हैं ये रिपोर्ट। संसद का मानसून सत्र जब से शुरू हुआ है तब से सदन में केवल हंगामा बरप रहा है। कभी अग्निपथ स्कीम को लेकर तो कभी नेताओं के बयान को लेकर। ऐसा एक दिन नहीं गुजरा जब संसद में शांतिपूर्ण तरीके से काम हुआ हो। आज भी कार्रवाई शुरू हुई तब उच्च सदन से लेकर लोकसभा तक हंगामे से गूंज उठे। हालांकि इस हंगामे के बीच विपक्ष को राहत भी मिली। लोकसभा से निलंबित सांसदों की वापसी हो गई। दरअसल कांग्रेस के चारों सांसद मणिकम टैगोर, ज्योतिमणि, राम्या हरिदास और टीएन प्रतापन को लोकसभा में महंगाई को लेकर हंगामा करने पर सदन की कार्रवाई से निलंबित कर दिया गया था, लेकिन अब उनकी वापसी हो गई है। इसके बाद महंगाई के मुद्दे पर चर्चा की गई। लोकसभा में महंगाई के मुद्दे पर चर्चा के लिए शिवसेना सांसद विनायक राउत और कांग्रेस सांसद मनीष तिवारी ने नोटिस दिया था। वहीं चर्चा को नियम एक सौ तिरानवे के तहत सूचीबद्ध किया गया था, लेकिन जैसे ही चर्चा शुरू हुई वैसे ही सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच बहस शुरू हो गई, जिसके बाद कार्रवाई को स्थगित कर दिया गया। अब कल राज्यसभा में इस मुद्दे पर बहस होगी। ऐसे में देखना होगा कि क्या सरकार विपक्ष के सवालों का जवाब दे पाएगी या नहीं। DB Live की रिपोर्ट।